हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने channel Shiv coaching classes पर स्वागत है। Class twelfth physics NCERT chapter one में विद्युत आवेश तथा क्षेत्र जिस चैप्टर का नाम है, आज हम एक छोटा सा टॉपिक कर चर्चा करने वाले हैं, आपेक्षिक विद्युतशीलता या परावैद्युतांक। आपेक्षिक विद्युतशीलता क्या है, परावैद्युतांक क्या है, इसका गणितीय व्याख्या पूरा सिस्टमेटिक ढंग से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो पहले थोड़ा सा कुछ अलग माध्यम से समझना जरूरी होता है प्यारे भाई। जैसे कि मान लीजिए आपके पास दो माध्यम है, दो माध्यम है, एक आपके पास वायु का माध्यम है, ये आपका मान लीजिए वायु का माध्यम है, यह निर्वात, ठीक है, हम मान के चलते हैं वायु लेकर चलते हैं, ये वायु हो गया। और एक आपके पास दूसरा माध्यम है, वो दूसरा माध्यम कुछ भी हो सकता है, तो एक अपन दूसरा माध्यम ले लिए कि ये दूसरा माध्यम है, दो माध्यम हमने ले लिया, ठीक है। अच्छा, दोनों माध्यमों में दो दो आवेश है जिन, जिनकी दूरियां लगभग समान है। जैसे मैं बात करूं, यहाँ पर एक आवेश है, यहाँ पे आवेश है, यहाँ पर Q1 आवेश और यहाँ पर Q2 आवेश, ठीक है, दोनों पॉजिटिव हैं, ये प्लस है, यह भी प्लस है। ऐसे ही यहाँ पर भी दो आवेश है जिनकी दूरियां लगभग समान है, तो यहाँ पर मान लीजिए प्लस क्यू वन है, यहाँ पे प्लस क्यू टू है, इनके बीच जो दूरियां हैं समान, जितना दूरी इसमें और जितना दूरी इसमें भी होगा, मतलब समान परिमाण के दो आवेश हैं और इनकी दूरियां लगभग समान है, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। यदि इनके बीच की दूरी r है तो इनके बीच की दूरी भी r होगी, ठीक। तो हमने लिया वायु ले लिया और इसको हमने ले लिया के परावैद्युतांक का कोई माध्यम ले लिया, ठीक है। अब देखिए थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। अब इनके बीच भी कुछ ना कुछ बल लगेगा और इनके बीच भी कुछ ना कुछ बल लगेगा। ये आपके पास मान के चलते हैं इन आवेशों की जो माध्यम है, माध्यम वायु है, तब इनके बीच जो बल लगने वाला है वो F मान के चलते हैं और इनके बीच जो बल लगने वाला है वो F, F one मान के चलते हैं। कूलाम ने क्या बताया कि यदि दो बिंदु आवेश हैं, बिंदु आवेश मतलब जिनका, जिनके आवेश का मान नगण्य हो, ठीक है, उन्हें हम बिंदु आवेश कहते हैं। तो दो बिंदु आवेश हैं जो कि मान के चलते हैं आर दूरी पर स्थित हैं, तब उसके बीच लगने वाला बल किस पर डिपेंड करता है, आवेश के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती और बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती। यदि समानुपाती हटाते हैं तो के लग जाता है, नियतांक। ये किसका नियम है, कूलाम का नियम है। चीजें समझने की कोशिश करें तो हम दोनों के लिए अलग अलग मानकर चलेंगे कि इसके लिए यदि बल है तो मान के चलते हैं कि इसका बल है one upon four pi epsilon naught और क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर. ये किसके बीच लगने वाला बल है, ये वायु माध्यम में रखे दो आवेशों के बीच लगने वाला बल है। अच्छा, एक और बल लग रहा है जो अन्य माध्यम में है, तो अन्य माध्यम में क्या बल लग रहा है, मान के चलता हूं इसके बीच नाट लगाया तो इसके बीच जो बल लग रहा है one upon four pi epsilon कर देते हैं, नाट नहीं लगाते हैं, थोड़ा सा चेंज रहे। जैसे ये मान लीजिए जो एप्सिलॉन नॉट है निर्वात या वायु की विद्युतशीलता है, और जो एप्सिलॉन हमने माना वो निरपेक्ष विद्युतशीलता है, अन्य माध्यम है, माध्यम की अन्य माध्यम है, समझ रहे हैं ना। चलिए तो अपन ने क्या कर दिया, क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर। ये दो चीजें आपने सीख गया, समझा इतना कि नहीं भैया, क्योंकि पूरा लिखेंगे हम कि माना क्यू वन और क्यू टू जो है आर दूरी पर है, समान परिमाण के आवेश हैं, है ना, और ये वायु निर्वात में रखे हुए हैं, तब उनके बीच लगने वाला बल। फिर हम मान के चलेंगे कि समान परिमाण के, मतलब वायु के अतिरिक्त कोई अन्य माध्यम रख दें तब उसके बीच लगने वाला बल। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ जाना चाहिए। अब पूरा लिख कर समझाते हैं प्यारे भाइयों, और यहाँ पर लिखा इसलिए जाता है ताकि आप लोगों को नोट्स बनाने में आसान हो, आप आसानी से नोट्स बना सकें, आपको प्रॉब्लम ना हो, तो आप बेहतरीन नोट्स बनाते चलें। तो आगे लिखना है स्टूडेंट, माना Q1 और Q2 परिमाण के दो आवेश एक दूसरे से आर दूरी पर स्थित हैं, जैसा कि मैंने डायग्राम में बताया। यदि उन आवेशों के बीच निर्वात या वायु हो, यानी माध्यम क्या होना चाहिए, वायु या निर्वात हो, तब उनके बीच जो लगने वाला बल कितना होता है, तो कूलाम के नियम से अपन लगाएंगे। कूलाम ने ही दो आवेशों के बीच लगने वाले बल को बताया था, तो कूलाम के आधार पर F बराबर कितना होगा, F बराबर होगा one upon four pi epsilon naught into Q one Q two बटे आर स्क्वायर. इसको अपन ने समीकरण एक दे दिया, ठीक है। यानी दो आवेश हैं, समान परिमाण के लगभग हैं, ठीक है, दो आवेश हैं और आर दूरी पर स्थित हैं, तब उनके बीच जो निर्वात या, अ, माध्यम क्या होना चाहिए, निर्वात या वायु हो, तो उनके बीच लगने वाला बल one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटे आर स्क्वायर. ये कूलाम ने बताया था कि दो आवेशों के बीच लगने वाला बल दोनों आवेश के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, जो कि कूलाम का नियम ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूं, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे, ठीक है। आप जाएंगे प्लेलिस्ट में, अ, न्यू बैच आपका स्टार्ट हो गया है तो वहां पर आपको मिल जाएगा, देख लेना। तो ये कूलाम के आधार पर दो आवेशों के बीच लगने वाला बल है। अब हमने क्या कहा कि माध्यम चेंज कर दें, लेकिन आवेश वही रहना चाहिए, दूरी समान होना चाहिए, आर दूरी तो आर ही दूरी हो, ठीक है। यदि मैं आपसे यहाँ पे कह दूं कि जहां एप्सिलॉन नॉट क्या है, जहां एप्सिलॉन नॉट निर्वात या वायु की विद्युतशीलता है, निर्वात या वायु की विद्युतशीलता है, निर्वात या वायु की विद्युतशीलता है। अब इसके आगे क्या करेंगे कि यदि दोनों आवेश, मान लीजिए Q1 और Q2 आवेश, यहाँ पर हमने आपको जैसे इसमें समझाया था, ये डायग्राम देख लीजिए कि Q1 और Q2, अब वायु की जगह हम K परावैद्युतांक का कोई माध्यम ले लें या K के जगह दूसरा अन्य कोई माध्यम ले सकते हैं, जरूरी नहीं कि K ही माध्यम ले, एक अन्य माध्यम ले लें, यानी दोनों आवेशों के बीच निर्वात या वायु के अतिरिक्त कोई अन्य माध्यम हो, तब उनके बीच जो लगने वाला बल है थोड़ा सा चेंज हो जाएगा।
थोड़ा सा इतना आप लोग लिख लीजिए कि यदि वायु या निर्वात के अतिरिक्त कोई अन्य माध्यम आवेशों के बीच स्थित हो तब उनके बीच जो लगने वाला बल है वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। जैसे यहाँ पर एप्सिलॉन नॉट लिया था अपन ने, तो यहाँ एफ बराबर कितना हो जाएगा, one upon four pi epsilon कर देते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा विद्युतशीलता चेंज हो गई है, ठीक है, ये माध्यम की अन्य माध्यम की विद्युतशीलता है। फिर क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर हो जाएगा, समीकरण दो हो गया, समीकरण दो हो गया, इतना क्लियर हो गया। फिर आपको लिखना है जहां एप्सिलॉन जो है माध्यम की निरपेक्ष विद्युतशीलता है, जहां एप्सिलॉन, यहाँ नॉट नहीं लिखना है, ठीक है, जहां एप्सिलॉन माध्यम की, माध्यम की निरपेक्ष विद्युतशीलता है, विद्युतशीलता है, इतना क्लियर। अब ये हो गया, इसको हमने समीकरण एक दिया, समीकरण दो दे दिया। समीकरण एक में दो का भाग देने पर, आगे लिखना है समीकरण एक में दो का भाग देने पर, समीकरण एक में दो का भाग देने पर, ठीक है। अब अलग अलग बल है तो इसको अपन ने एफ वन मान लिया और इसको अपन ने एफ माना था, थोड़ा सा अलग होगा, माध्यम चेंज के कारण बल अलग हो जाएगा। तो देखिए कितना हो जाएगा, एफ बटे एफ वन हो जाएगा बराबर, देखिए ये पूरा भाग देंगे तो ये पूरा का पूरा पार्टीशन कट जाएगा, ये पूरा का पूरा पार्टीशन कट जाएगा, समझ रहे हैं कहने का मतलब। देखिए एक बार मैं भाग ही दे देता हूँ, one upon four pi epsilon, epsilon naught हो जाएगा क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर, फिर divide by one upon four pi epsilon रहेगा यहाँ पे क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर। अब देख लो भैया, जो पूरा का पूरा काट दो यहाँ पे, देखना ना, ये पूरा का पूरा कट जाएगा, फोर पाई से फोर पाई, एप्सिलॉन ऊपर चला जाएगा, एप्सिलॉन नॉट नीचे आ जाएगा, मतलब एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नॉट हो गया। यहाँ पर थोड़ा आपको ध्यान देना है कि एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नॉट आया कैसे। जैसे कि यहाँ पर प्यारे भाइयों एक बटे एप्सिलॉन नॉट है, फिर बटे में करके फिर एक बटे एप्सिलॉन है। क्या होता है, अंश का हर नीचे जाता है और हर का हर जो होता है ऊपर जाता है। जैसे एक बटे एप्सिलॉन नॉट था वो नीचे चला जाएगा और ये ऊपर चला गया, तो एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नॉट हो गया। इतना क्लियर? नहीं तो आप कहोगे कि ऊपर का नीचे कैसे हो गया है, नीचे का ऊपर कैसे हो गया। इतना क्लियर, आशा और उम्मीद है कि ये तो आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं इसके आगे की। तो अपने पास कितना है, एफ बटे एफ वन इक्वल एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नॉट। तो नेक्स्ट पेज में अपन देखते हैं कि एफ बटे एफ वन इक्वल एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नॉट। अच्छा, एप्सिलॉन क्या है और एप्सिलॉन नॉट क्या है? तो ये एप्सिलॉन जो है माध्यम की विद्युतशीलता है और एप्सिलॉन नॉट क्या है, निर्वात या वायु की विद्युतशीलता है, ठीक है। इन दोनों का अनुपात ही कहलाता है सापेक्ष विद्युतशीलता। यानी हमने क्या देखा, ये वायु का था, वायु के सापेक्ष किसी माध्यम की विद्युतशीलता, जिसे ही परावैद्युतांक कहते हैं।
इतना क्लियर हो गया। आपने क्या देखा कि एप्सिलॉन क्या है, माध्यम की विद्युतशीलता है, एप्सिलॉन नॉट क्या है, निर्वात या वायु की विद्युतशीलता है। तो वायु और निर्वात की अपेक्षा किसी माध्यम की विद्युतशीलता ही सापेक्ष विद्युतशीलता कहलाती है। इसे हम परावैद्युतांक भी कहते हैं, जो कि सिंपल तरीके से आप है ना देख सकते हैं कि माध्यम की विद्युतशीलता एप्सिलॉन, निर्वात या वायु की विद्युतशीलता एप्सिलॉन नॉट है ना के अनुपात को उस माध्यम का हम सापेक्ष विद्युतशीलता कहते हैं, जिसे एप्सिलॉन आर अर्थात तो परावैद्युतांक भी कहते हैं। इसे कैपिटल के से प्रदर्शित करते हैं। तो के बराबर हम लिख सकते हैं के बराबर एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नॉट बराबर एफ बटे एफ वन, यानी के बराबर आपके पास आ चुका है फाइनली आपका एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नॉट और एफ बटे एफ वन। इतना क्लियर ये चीजें हो गई। और आपको हमने डायग्राम के माध्यम से बताया था, थोड़ा सा एक चीज फिर से यहाँ पे हम चर्चा करेंगे कि मान के चलते हैं ये वायु में दो आवेश हैं क्यू वन क्यू टू और दूरी कितना है आर, और एक अन्य माध्यम में दो आवेश हैं क्यू वन क्यू टू और बीच की दूरी कितना है आर, मतलब केवल माध्यम चेंज हुआ है और कुछ नहीं। तो हम यहाँ पर एक परिभाषा निकाल सकते हैं कि जैसे ये आपके पास निर्वात या वायु का था, तो निर्वात या वायु में एक निश्चित दूरी पर रखे दो आवेशों के बीच लगने वाले बल और किसी अन्य माध्यम में उन्हीं आवेशों को उतनी ही दूरी पर रखने पर उनके बीच जो लगने वाले बल के अनुपात को कहते हैं माध्यम का परावैद्युतांक, ठीक है, यानी एफ बटे एफ वन। फिर से कोशिश करेंगे समझने की कि यहाँ पर हमने रखा दो आवेश, दो आवेश कहाँ है प्यारे भाई, वायु या निर्वात में। तो वायु या निर्वात में निश्चित दूरी पर रखे दो आवेशों के बीच जो लगना, लगने वाला बल है, उन्हीं आवेशों को अन्य माध्यम में उतनी ही दूरी पर रखने पर उनके बीच लगने वाले बल के अनुपात को हम कहते हैं माध्यम का परावैद्युतांक। फिर से कोशिश करें, जब तक आप डायग्राम से नहीं तैयार करेंगे, वायु या निर्वात में दो आवेश हैं क्यू वन क्यू टू, इनके बीच की दूरी आर है, इन्हीं तब इनके बीच जो लगने वाला बल होगा, और एक अन्य माध्यम है जो उन्हीं आवेशों को रखा जाता है और उनके बीच की दूरी सेम है, तब उस पर लगने वाला बल F1 होगा। इन दोनों बलों का अनुपात ही जो आपका है एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नॉट, यही कहलाता परावैद्युतांक। तो यहाँ पर आप परिभाषा देख सकते हैं कि निर्वात या वायु में एक निश्चित दूरी पर रखे दो आवेशों के बीच लगने वाले बल, यानी वायु निर्वात में दो आवेश हैं तब उसके बीच कितना बल लग रहा है, और दूसरा माध्यम हमने ले लिया और दूसरे माध्यम में, दूसरे माध्यम में भी दूरी समान है, आवेश भी समान है, केवल आपका क्या माध्यम चेंज हुआ है, तब उनके बीच लगने वाला बल जो लगेगा, तो इन दोनों बलों का अनुपात ही स्टूडेंट क्या कहलाता है, परावैद्युतांक। अर्थात वायु या मा-, वायु या निर्वात में जो बल लग रहा है और एक अन्य माध्यम है उसमें जो बल लग रहा है, इन दोनों का अनुपात ही क्या कहलाता है, परावैद्युतांक। परावैद्युतांक का मान सदैव कोई भी वस्तु होगा सभी का परावैद्युतांक एक से हमेशा अधिक होता है, जिसे आपको याद कर लेना है। कुछ यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं जिनको तैयार कर लेना कि कुछ परावैद्युतांक आपको ऑब्जेक्टिव टाइप में देखने को मिल जाएंगे।
जैसे मैं यहाँ पर लिखते चलूंगा, आप लोग भी लिख लेना। मैं सबसे पहले लिखता हूँ वायु का, किसका? वायु का। वायु का होता है one point zero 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 five three six, ये वायु का होता है। अच्छा, एम्बर और एबोनाइट का सेम होता है, एम्बर है और ये आपका एबोनाइट है, एबोनाइट, एम्बर और एबोनाइट दोनों को होता है टू पॉइंट एट, ठीक है, इसको तैयार कर लो। अगला तैयार कर लो कांच का। कांच का जो ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है उनको याद करना। कांच का होता है पाँच दशमलव एक शून्य, ठीक है। इसके बाद पानी का तैयार कर लो, पानी का होता है एट जीरो पॉइंट फोर यानी अस्सी दशमलव चार होता है, ये तैयार कर लो, ठीक। और केरोसिन मोम, दो चीज और याद कर लो। केरोसिन किसका? केरोसिन, केरोसिन का होता है टू पॉइंट जीरो, और यदि मैं मोम की बात करूं तो मोम का होता है टू से टू पॉइंट थ्री, ये होता है मोम का होता है, ठीक है। तो इनको आपको तैयार कर लेना है, इनको याद कर लेना है। एबोनाइट गिल्सराल का कितना होता है? फोर पॉइंट थ्री, गिल्सराल का फोर पॉइंट थ्री आपके बुक में पूरा सीरीज दिया होगा, है ना, एक प्रकार से एक टेबल बना होगा जिसमें आपके पास पाँच से दस के बीच में होंगे जिनको आपको तैयार कर लेना। और ये एक हमेशा ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है, धातु का परावैद्युतांक कितना होता है? अनंत। धातु का परावैद्युतांक कितना होता है? अनंत, ये हमेशा पूछा जाता है, जिसे आप लोग तैयार कर लेना। धातु का परावैद्युतांक कितना होता है? अनंत। तो आशा और उम्मीद है कि ये परावैद्युतांक से संबंधित जो भी क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन कैसे, तीन नंबर परावैद्युतांक किसे कहते हैं, परिभाषा दीजिए, समझाइए। तो मैंने जितना आपको पूरा समझाया है कंप्लीट आपको लिखना पड़ेगा, यहां से आपको क्लियर करना है पूरा, ठीक है। इसके बाद स्क्रीनशॉट लेना, तो यहाँ पर मैं रोक देता हूँ, ये हो गया आपका, ठीक है, इतना कंप्लीट। चलिए आगे देखते हैं प्यारे भाइयों, ये आपका यहाँ से स्टार्ट हुआ था और फिर आपका ये परिभाषा पर समाप्त होता है। बाकी तो जो परावैद्युतांक, परावैद्युतांक मैंने लिखा है उनको भी आप लोग लिख लेना। तो चलिए, आशा और उम्मीद है वीडियो पसंद आई, पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। और हाँ स्टूडेंट, जिसका नोट्स लेना चाहते हैं तो मात्र हंड्रेड रुपये में मिलता है। यदि आपको कंटेक्ट करना है तो छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कंटेक्ट कर सकते हैं। हंड्रेड रुपये में पूरा नोट्स एक सब्जेक्ट का मिल जाएगा। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।